हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। आज हम लेकर के आ चुके हैं कक्षा ग्यारहवीं के विद्यार्थियों के लिए विषय भौतिक शास्त्र trimasik pariksha के सभी प्रश्नों के उत्तर। जी हाँ स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में आपको सभी प्रश्न और सभी उत्तर आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं। full solution आज यहाँ पे प्रोवाइड कराया जाएगा। तो चलिए फिर आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी स्टूडेंट से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेट कर लीजिए, ताकि जब भी हम लेटेस्ट वीडियो अपलोड करें तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो सबसे पहला प्रश्न आप यहाँ पे देख लीजिए। सबसे पहले तो यहाँ पे निर्देश दिए गए हैं, आप ध्यान से इनको रीड कर लीजिए। सभी प्रश्न करना अनिवार्य है और यहाँ पे आगे जो निर्देश दिए गए हैं इनको ध्यान से आप रीड कर लीजिए। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला प्रश्न देखिए, सही विकल्प चुनकर लिखिए। तो यहाँ पे आपको सही विकल्प चुनकर के लिखना है। सबसे पहला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा व्युत्पन्न मात्रक है? तो यहाँ पे इसका उत्तर हो जाएगा option second candela, option B आपको टिक कर देना है। इसके बाद दूसरा प्रश्न देखिए, क्वांटम संख्याकी का विकास किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा option B S N Bose, option B आपको यहाँ पे टिक कर देना है। इसके बाद तीसरा प्रश्न देखिए, प्रकाश वर्ष मात्रक है? तो इसका उत्तर यहाँ पे हो जाएगा, तीसरे प्रश्न का उत्तर हो जाएगा दूरी का, प्रकाश वर्ष मात्रक है दूरी का। इसके बाद चौथा प्रश्न देखिए, किसी गतिमान कर्ण के लिए शून्य हो सकता है? तो इसका उत्तर आपको लिख देना है विस्थापन हो सकता है। इसके बाद पांचवा प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी राशि अदिश है? तो इसका उत्तर आपको लिख देना है कार्य, ऑप्शन फोर्थ आपको यहाँ पे टिक कर देना है। इसके बाद छठवां प्रश्न देखिए, संवेग परिवर्तन की दर बराबर होती है? तो इसका उत्तर हो जाएगा बल के बराबर होती है, ऑप्शन थर्ड आपको यहाँ पे टिक कर देना है। इसके बाद आखिरी प्रश्न देखिए, यहाँ पे सही विकल्प में महत्तम परास प्राप्त करने के लिए प्रक्षेप को किस कोण से फेंकना चाहिए? तो इसका उत्तर हो जाएगा यहाँ पे 45 डिग्री कोण से फेंकना चाहिए। अब इसके बाद देखिए दूसरा प्रश्न आ गया है, रिक्त स्थानों को भर दीजिए। तो रिक्त स्थान आपको यहाँ पे भरना है, फिल इन दी ब्लैंक्स आ चुके हैं। तो सबसे पहला प्रश्न यहाँ पे दिया गया है, गुरुत्वाकर्षण बल की परास खाली स्थान होती है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, अनंत होती है। यहाँ पे आपको अनंत लिख देना है इस तरह। इसके बाद दूसरा प्रश्न है, देखिए चार दशमलव जीरो जीरो तीन जीरो में सार्थक अंकों की खाली स्थान संख्या है, तो यहाँ पे आ जाएगा पाँच है, यहाँ पे आपको पाँच लिख देना है। इसके बाद तीसरा प्रश्न है, वेग परिवर्तन की दर को खालिस्तान कहते हैं, तो इसका उत्तर हो जाएगा त्वरण कहते हैं। इस तरीके से आपको लिख देना है, यहाँ पे ता लिखा हुआ है। इसके बाद चौथा प्रश्न है, वाहनों में लगा स्पीडोमीटर किसी क्षण वाहन की खालिस्तान दर्शाता है, तो क्या दर्शाता है? तो यहाँ पे इसका उत्तर आपको लिख देना है, देखिए तात्क्षणिक चाल दर्शाता है, तो यहाँ पे इस तरीके से लिख देना है तात्क्षणिक चाल दर्शाता है। इस तरीके से आपको लिख देना है। इसके बाद देखिए चा वाला प्रश्न देखिए, बलियर्ड बाल की गति खालिस्तान गति होती है, तो यहाँ पे आपको लिख देना है एक तल गति होती है, यहाँ पे एक तल लिख देना है, एक तल गति होती है। इसके बाद छठवां प्रश्न देखिए, बल का आवेग खाली देखिए बराबर खाली स्थान में परिवर्तन है, तो यहाँ पे संवेग आ जाएगा, इस तरीके से आपको लिख देना है। इसके बाद आखिरी प्रश्न है, शक्ति का मात्रक खाली स्थान है, तो ये तो आप सबको पता होगा बाट है, यहाँ पर बाट आपको लिख देना है। इसके बाद सही जोड़ी मिलाकर के आपको यहाँ पे लिखना है, तो सही जोड़ी आ चुकी है। अब यहाँ पे देखिए सबसे पहला देखिए बेतार संदेश, तो इसको आप मिलाएंगे यहाँ पे मार्कोनी से, बेतार संदेश को मार्कोनी से मिलाना है। दूसरा है एक जूल, तो एक जूल को आप मिलाएंगे एक गुणित एक सौ सात अर्ग इससे। इसके बाद तीसरा है चाल, तो चाल को आप मिला देंगे मीटर पर सेकंड। इसके बाद गति का प्रथम नियम, तो गति का प्रथम नियम है v बराबर u plus A T. इसके बाद देखिए यहाँ पे सदिश राशि, तो सदिश राशि इसको आप मिलाएंगे बैग से। इसके बाद है कोणीय वेग, तो इसको आप मिला देंगे कोणीय वेग को रेडियन पर सेकंड, और बल का आवेग, तो इसको आप मिलाएंगे संवेग में परिवर्तन। अब इसके बाद चौथा प्रश्न आ गया है, एक शब्द या फिर एक वाक्य में उत्तर दीजिए। तो एक शब्द या फिर एक वाक्य में आपको यहाँ पे उत्तर लिखना है। तो सबसे पहला प्रश्न, नोबेल पुरस्कार से सम्मानित प्रथम भारतीय वैज्ञानिक का नाम लिखिए। तो प्रथम भारतीय वैज्ञानिक कौन थे? सी वी रमन थे, आप सभी को पता होगा, जिसको नहीं पता है ध्यान से याद कर लीजिए, सी वी रमन। इसके बाद दूसरा प्रश्न है, मीटर पर सेकंड किसका मात्रक है? तो मीटर पर सेकंड देखिए यहाँ पे व्युत्पन्न का मात्रक है, इस तरीके से आपको लिखना है। तीसरा प्रश्न आ गया है, किसी वस्तु द्वारा चली गई दूरी शून्य हो सकती है या विस्थापन? तो इसका उत्तर आ जाएगा विस्थापन, आपको यहाँ पे लिख देना है। चौथा प्रश्न है, कोणीय त्वरण का मात्रक क्या होता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा रेडियन पर सेकेंड, देखिए रेडियन पर सेकेंड स्क्वायर, यहाँ पर रेडियन पर सेकेंड स्क्वायर लिख देना। और पांचवा प्रश्न है, प्रक्षेप्य पथ के किस बिंदु पर चाल न्यूनतम होती है? तो इसका उत्तर हो जाएगा उच्चतम बिंदु पर। कहाँ होती है? उच्चतम बिंदु पर, उच्चतम बिंदु पर आपको यहाँ पे लिख देना है, बिंदु पर। इसके बाद छठवां प्रश्न है, एक किलोग्राम भार बल कितने न्यूटन के बराबर होता है? तो यहाँ पे नौ दशमलव आठ न्यूटन के बराबर होता है। यहाँ पे न्यूटन की स्पेलिंग लिखी हुई है तो देख करके लिख दीजिए। इसके बाद आखिरी प्रश्न है, ऊर्जा का मात्रक क्या होता है? तो ऊर्जा का मात्रक क्या होता है? जूल होता है। इसी तरीके से आगे प्रश्न दिए गए हैं।
अब देखिए इसके बाद पांचवा प्रश्न आ गया है, प्रकृति के चार मूल बल कौन-कौन से हैं। तो इसी तरीके से आगे सभी प्रश्न दिए गए हैं और अभी इस वीडियो में ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन और इनके सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड कराए गए हैं और आगे के जो क्वेश्चन हैं इनके आंसर काफ़ी लेंदी हैं, इसीलिए आप पूरा पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए। पीडीएफ डाउनलोड करने की जो डायरेक्ट लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध करा दी गई है। यदि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में नहीं मिलती है तो थोड़ी देर बाद चेक कीजिए, लिंक अपडेट कर दी जाएगी, लेकिन डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी आपको, तो जा करके चेक कीजिए, पीडीएफ आपको मिल जाएगा। और सबसे पहले पूरे वीडियो को देख लीजिए ताकि आप ऑब्जेक्टिव टाइप जो क्वेश्चन यहाँ पे पूछे गए हैं इनके आंसर आप ध्यान से लिख सकें। तो यहाँ पे वीडियो को समाप्त करते हैं। वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और पीडीएफ की डायरेक्ट लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराई गई है, तो जाकर के एक बार चेक कर लीजिए।